पाना है सफलता जो तुमको तो खुद को तुम आजाद करो, पाना है सफलता जो तुमको तो खुद को तुम आजाद करो, मत डरो किसी मुसीबत से, अपने हौसलों को फौलाद करो। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। Class 11th के स्टूडेंट्स की डिमांड को देखते हुए उनके एग्जाम के लिए Hindi Elective के top 20 exam related important MCQ type questions करवाने वाला हूं दोस्तों, जो आपके एग्जाम में एकदम छपने लायक क्वेश्चन है, जैक के फेवरेट क्वेश्चन है। तो देर किस बात की दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और अपने सारे दोस्तों भी शेयर कर दें। और जो भी स्टूडेंट्स अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से कर ले, क्योंकि आप चैप्टर वाइज भी तैयारी करवाया जाएगा धाकड़ तरीके से। हिंदी में आप लोग एकदम एग्जाम में फोड़ के आइएगा दोस्तों, ये मेरा वादा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना देरी वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, प्रेमचंद की सभी कहानियां किस पुस्तक में संग्रहित है? आप सभी को पता है दोस्तों मानसरोवर में। मानसरोवर कितने भागों में बांटा गया ये भी आप लोग कमेंट बताइएगा। दूसरा क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं क्या पूछा गया, प्रेमचंद का मूल नाम क्या था? तो आप सभी को पता है प्रेमचंद का मूल नाम था धनपत राय श्रीवास्तव, आप सभी को पता है, ठीक है। प्रेमचंद कौन सा कहानी लिखा है दोस्तों? ईदगाह, आप लोग सभी पता है। और ईदगाह के प्रमुख पात्र का नाम क्या है दोस्तों? हामिद। हामिद के पिता का नाम है आबिद, दादी का नाम है अमीना, ठीक है। ये सब करके जाइएगा, ठीक है। किनके पास कितने पैसे थे ये सब करके जाना है, क्योंकि इस चैप्टर का क्वेश्चन दोस्तों मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं, आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट चैप्टर की ओर, क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री में देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया है। पूछा गया है कि घर में मक्खियों का भिनभिनाना पंक्ति से घर की कैसी अवस्था का संकेत मिलता है, ये 2019 में पूछा गया। देखिए घर में अगर मक्खी भिन भिना रहा है तो इससे पता चलता है घर में दरिद्रता है। आप सही पता है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। क्या नाम है चैप्टर का, आप सही पता है, दोपहर का भोजन। कौन लिखा है? अमरकांत जी ने लिखा, आप सही पता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन फोर में कि विभाग की क्लर्की से किनकी छटनी हुई है? तो मुंशी चंद्रिका प्रसाद, आप सही पता है, ठीक है। मुंशी चंद्रिका प्रसाद कौन थे? सिद्धेश्वरी के हस्बैंड थे, ठीक है, जिनका नौकरी चला गया है, क्लर्क से छटनी हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव में देख सकते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है, दोपहर का भोजन कहानी में एकमात्र महिला पात्र का नाम, तो एकमात्र वन एंड ओनली है वो सिद्धेश्वरी है। इस स्टोरी का मुख्य पात्र का नाम ही है सिद्धेश्वरी, ठीक है। सिद्धेश्वरी के तीनों बेटे का नाम लिखाइएगा, लिखिए कमेंट में। तीनों बेटा का नाम क्या है, पहला बेटा का नाम क्या है, दूसरा का, तीसरा का, ठीक है। तीसरा बेटा जो क्या है वो बीमार क्यों है, ये सब बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या पूछा गया है कि टॉर्च बेचने वाले कहानी में टॉर्च किस कंपनी का है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाम रखा गया टॉर्च बेचने वाले, तो टॉर्च का नाम तो आपको याद रखना होगा, सूरज छाप टॉर्च वाला। दो मित्र का कहानी है दोस्तों, करके जाइएगा, ठीक है। और टॉर्च बेचने वाले पाठ के लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई। कैसे याद करेंगे? हरिशंकर परसाई। परसाई मींस परछाई, परछाई को अंधकार सोचिएगा और अंधकार को दूर करने की पावर किसमें है? टॉर्च में है। तो इस तरह करके जाइएगा, टॉर्च बेचने वाले लेखक का नाम है हरिशंकर परसाई, ठीक है, करके जाइएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या पूछा गया कि टॉर्च बेचने वाले किस शैली की रचना है? आप सही पता है दोस्तों, व्यंग्यात्मक रचना है। कैसा है दोस्तों? व्यंग्यात्मक रचना है, याद करके जाइएगा, ठीक है। और ये जो टॉर्च बेचने वाले में टॉर्च के प्रतीक के माध्यम से लेखक ने किस पर प्रहार किया, अटैक किया, आप सही पता है, आस्थाओं के बाजीकरण पर और धार्मिक पाखंड पर, ठीक है, करके जाइएगा।
और एक क्वेश्चन दोस्तों आप लोग कमेंट बताइएगा, टॉर्च बेचने वाले वायदे के मुताबिक कितने साल बाद उस जगह पर पहुंचा जहां उस दोस्त से मिलना था, ठीक है, कमेंट बताइएगा। और एक क्वेश्चन बताइएगा दोस्तों, भव्य पुरुष जो है प्रवचन के अंत में जनता से किस मंदिर में आकर अंतर्ज्योति जगाने की बात करता है, मंदिर का नाम बताइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर एट, गूंगे चैप्टर, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर से क्वेश्चन है कि गूंगे कहानी में किसके प्रति समाज में व्याप्त संवेदनहीनता को रेखांकित किया गया है। तो याद रखिएगा दिव्यांग, दिव्यांग मतलब विकलांग, याद करके जाइएगा दोस्तों, ठीक है। और गूंगे चैप्टर के लेखक का नाम क्या है दोस्तों, गूंगे रांगे, गूंगे रांगे, याद करके जाइएगा। गूंगे चैप्टर के लेखक का नाम है रांगे राघव, ठीक है। आप लोग कमेंट बताइएगा गूंगे को किसने पाला था, ठीक है, जल्दी से बताइए कि गूंगे को किसने पाला था और खेलते खेलते किसने कसकर गूंगे को एक चपत दिया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन देख सकते हैं क्या पूछा गया कि ज्योतिबा फुले, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर दोस्तों, यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ज्योतिबा फुले और सावित्री बाई के जीवन से आज के समाज को क्या प्रेरणा मिलती है। दो हजार उन्नीस में यह क्वेश्चन मिला है, ठीक है। क्या स्वार्थ सिद्धि के स्थान पर सेवा भावना को प्रमुखता देने की प्रेरणा, ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। आप लोग कमेंट में बताइएगा, ठीक है, ज्योतिबा फुले को महात्मा की उपाधि से कब सम्मानित किया गया था, फटाफट बताइए कि ज्योतिबा फुले को महात्मा की उपाधि से कब सम्मानित किया गया था। और दूसरा क्वेश्चन बताइएगा कि ज्योतिबा फुले का विवाह किस वर्ष हुआ था और किनके साथ हुआ था, यानी ज्योतिबा फुले के वाइफ का नाम, पत्नी का नाम क्या था, कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन क्या पूछा गया, अस्पृश्य जातियों के उत्थान के बारे में। उत्थान मतलब दोस्तों ऊपर उठाने के लिए, ठीक है। तो अस्पृश्य जाति जिसको हम लोग अनटचेबिलिटी बोलते थे, ठीक है, तो अस्पृश्य जातियों के उत्थान के बारे में ज्योतिबा ने क्या उपाय किए थे, तो वो किए थे दोस्तों शिक्षा का प्रबंध किया था। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अस्पृश्य जाति के बच्चों की शिक्षा का प्रबंध किया था, ठीक है। और आप सही बता दोस्तों ज्योतिबा फुले के वाइफ का नाम क्या है, सावित्री बाई, ठीक है। सावित्री बाई योजना का आप लोग लाभ मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये लोग कमेंट बताइएगा, ठीक है। हमारे झारखंड के जितने भी विद्यार्थी है दोस्तों, यानी लड़की जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन लोग को सावित्री बाई का पैसा मिल रहा है, ठीक है, कितने बच्चे को मिल रहा है आप लोग कमेंट बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि ज्योतिबा फुले ने किस संस्था की स्थापना की थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साहित्य शोधक समाज की स्थापना की थी, याद रखिएगा साहित्य शोधक समाज की स्थापना की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं कि ओम प्रकाश वाल्मीकि ने खानाबदोश कहानी में किस वर्ग की विडंबना को उजागर किया है, तो श्रमिक वर्ग, ठीक है। सभी को आपको पता है दोस्तों ईटा पाथने वाला काम है, ठीक है। और यहाँ पर ठेकेदार का नाम क्या है, मालिक का नाम क्या है, मालिक के बेटे का नाम क्या है, कमेंट बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। खानाबदोश जो कहानी है उस कहानी में एक ठेकेदार है, ठेकेदार का नाम बताइएगा, मालिक का नाम बताइएगा, मालिक के बेटे का नाम बताइएगा, ठीक है। और मुख्य इंपॉर्टेंट कैरेक्टर कौन है ये भी आप लोग कमेंट बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। क्या पूछा गया दोस्तों कि खानाबदोश कहानी की मूल संवेदना है, दो हज़ार बीस में पूछा गया मजदूरों का शोषण, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। वो जो मालिक है दोस्तों, मालिक का जो बेटा है वो बहुत ही ज्यादा टॉर्चर करता है मजदूरों का। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको करके जाइएगा, टेंशन मत लीजिए। कितने बच्चे चाहते हैं कि चैप्टर बाय चैप्टर वीडियो बनाया जाए मेरे तरफ से, कमेंट में बताइएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। क्वेश्चन नंबर 14 में क्या पूछा गया, मुक्तिबोध का पूरा नाम क्या है? तो मुक्तिबोध का नाम है गजानन माधव मुक्तिबोध। याद करके जाइएगा, मुक्तिबोध का पूरा नाम क्या है? गजानन माधव मुक्तिबोध, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। पूछा गया अभिधार्थ एक होते हुए भी ध्वन्यार्थ और व्यंग्यार्थ अलग अलग होते हैं, प्रस्तुत पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है? माना ये जो लाइन है दोस्तों, ये जो लाइन किस चैप्टर से लिया गया है? तो नए की जन्म कुंडली से लिया गया है, इसको भी याद करके जाइएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 16 क्या पूछा गया क्वेश्चन नंबर 16 में, उसकी मां किस विद्या की रचना है, ठीक है। इसको करके जाना है। जितना भी चैप्टर्स है ना दोस्तों, वो क्या है, कहानी है या व्यंग्यात्मक है, संस्मरण है, इसको देखकर जाना। इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो उसकी मां किस विद्या की रचना है दोस्तों, कहानी है, याद करके जाइएगा, कहानी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग दोस्तों। उससे पहले आप लोग कमेंट बताइएगा उसकी मां कहानी के लेखक कौन है, 2020 में पूछा गया, आप लोग फटाफट कमेंट बताइएगा उसकी मां के लेखक कौन है, ठीक है, कहानी के लेखक कौन है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या पूछा गया देख सकते हैं दोस्तों, पूछा ही गया, देखिए पूछ दिया गया क्वेश्चन नंबर 17 में कि उसकी मां कहानी के लेखक कौन है, पांडे बेचन शर्मा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 18 नंबर क्वेश्चन में क्या पूछा गया देख सकते हैं कि वैदिक हिंसा हिंसा ना भवती नाटक के रचयिता कौन है, तो वो है कौन दोस्तों, आप सही पता है, भारतेंदु हरिश्चंद्र। कौन है दोस्तों, भारतेंदु हरिश्चंद्र, आप सही पता है। और भारतेंदु हरिश्चंद्र का एक कहानी आपको भी पढ़ना है, भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, लिखा है ना दोस्तों, आप सही पता है। और ये जो भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, एक भाषण है, कहानी नहीं है। क्या है दोस्तों, एक भाषण है, ठीक है। किस मेले में ये भाषण दिया गया ये भी आप लोग कमेंट बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया बालम आओ हमारे गेरे में कबीर के अनुसार बालम का क्या तात्पर्य है। बालम का अर्थ होता है दोस्तों ईश्वर, ठीक है, हमारे घर आने को बोलता है। बालम आओ हमारे गेरे, गेरे मतलब हमारे घर, ठीक है, ये पूछा गया। आप लोग कमेंट बताइएगा कबीर ग्रंथा वाली पुस्तक की रचना किसने की थी, ठीक है, जल्दी फटाफट बताइएगा। और कबीर का जन्म कब हुआ था, आप लोग फटाफट कमेंट में बताइएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20। क्या पूछा गया कि गोपियों के अनुसार कृष्ण को कौन प्रिय है, तो कृष्ण को यदि सबसे ज्यादा कोई प्रिय है तो वह मुरली है, अपना जो मुरली है वो सबसे ज्यादा प्रिय है, ठीक है दोस्तों। यहां पर मेरा नाम देख सकते हैं अनिमेश सर, ठीक है, ये मेरा फोटो है। और यहां पर मेरा इंस्टाग्राम आईडी दिया गया है, बहुत सारे बच्चे मेरा इंस्टाग्राम आईडी में जुड़ चुके हैं, ज्वाइन कर लिए, ठीक है, फॉलो कर लिए, और बहुत सारे डाउट्स है हमसे शेयर करता है, ठीक है। आपको किस किस चीज में प्रॉब्लम होता है, क्या क्या वीडियो चाहिए, हमको डायरेक्ट इंस्टाग्राम में भी बोल सकते हैं, ठीक है, मैं रिप्लाई जरूर देता हूं वहां पर, ठीक है। तो जरूर से जरूर इसको फॉलो कर लीजिएगा। और आप लोग चैप्टर वाइज कितने बच्चे चाहते हैं कि इस चैनल के माध्यम से चैप्टर वाइज हिंदी का तैयारी करना चाहते हैं, 40 का 40 लाना चाहते हैं इस चैनल के माध्यम से, फटाफट कमेंट बताइएगा। अगर थोड़ा सा ही वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, अपने सारे दोस्तों में शेयर करें, ठीक है। तब तक मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।